जोनी ने बड़ी शॉट मानने की कोशिश की और गेन मिस कर दिया तो अब पाँच बॉलों में पंद्रा पाँच बॉलों में पंद्रा रंज इरंगा की कोशिश यही रहेगी कि बल्ले बास से जितना दूर गेन रखा जाए उतना अच्छा क्योंकि उनके रेडार में यहां गेन कहीं आ गई तो जितनी सोर से बल्ला गुमाते बाउनरी के बाहरी जाके गेन गिरेगी दोनी ने च्छे मार दिया वाह वाह और हमारी जाम कामेंटी करें उसके च्छत के उपर गेन आके गिरा क्या शौट क्या प्लेर है प्रेशर में क्या लाजवाब छत का रसीट किया है और यही हम बात कर रहे थे कि उनके रेडार में अगर गेन आ गई तो फिर बाउनरी के बाहरी जाके गिरेगी वो गेन इतना दम खम छोग देते हैं हर एक शौट में यह खूबी है माइंडर सिंग धोनी की उचाई और दूरी दोनों आसानी से हासिल कर लेती है वो केन जब संपर्क बल्ले के बीचो बीच होता है यह देखिए कमार का शौट बरपूर शौट एमेस धोनी का तो आप बात कुछ बनती हुई नौ रंज और चार बॉल एरंगा अब परिशान होंगे अब प्रिशर पड़ा है एरंगा पे और स्रीलंका पे एमेस धोनी फिर से तयार है बड़ी शौट के लिए कवर के उपर से चार रंज मिलते हैं या नहीं मिलते हैं शह चार रंज एमेस धोनी जवाब नहीं है पाँच रह गए और टीम रंज जैसे के कैलकुलेटर फिट है उनके जेन में जैसे के फील्ड फिट है एमेस धोनी के जेन में पैंस खुशी से जूम उठे यकीन नहीं आ रहा ला जवाब इनिंग्स खेले और क्या आप बेंटिंग कर रहे है जैसे प्रेशर पढ़ा है मेस धोनी ने अपनी क्लास दिखाई है यही वज़ा है कि यह कभी विचलित नहीं होते कभी ख़बराते नहीं कभी हताश नहीं होते क्यूंकि इनको अपनी काबलियत पे भरोसा है यह खूबी है महिंदर सिंग धोनी की दबाओ अब पढ़ चुका है इरंगा पे और वो जादा अनुबवी है नहीं इसका फायदा उठाएंगे यह भारतिक अप्तान तीन गेंडे पाच रण जीट से दूर सिरफ एक शॉट की बात है यहां एक बाउंडरी भी निकल आई तो स्कोर्ट बराबर हो जाएगा हमला फेर होगा MS-Doni तयार CD-shot चैनल फ्लाट भारत फाइनल जीट गया भारत फाइनल जीट गया MS-Doni जीट गया Midas टच लफ्स मेरे पास नहीं है कि मैं यह बता सकूँ कि MS-Doni ने क्या जादू दिखाया यहां पर एक हारवा मैच जीते हैं और यह सिरफ MS ही कर सकते है जादू ही ताकत है इनका जहें जितनी बड़ी मुश्किल सिचुएशन हो उतना ही साफ काम करता है क्लारिटी होती है कहां इन्होंने शॉट लगानी है और भारत ने कमाल फाइनल जीता है एक विकेट से MS-Doni ने एक्तामाल कर दिया जिया इनके शब्द कोश में असंभव शब्दी नहीं है जिया जे जिए एक बाहना है